क्या आप जम्मू कष्मीर से जल्दी अफसफा हटने वाला है? यह सवाल उठा है किंद्री क्रियमंत्री अमिश शाह के एक वयान से। तरसल शाहा ने कहा है कि किंद्र सरकार जम्मू कश्मीर से साशस्त्र बल विशिश अधिकार अधिनियम यानि अफस्पा को वापस लेने पर विचार करेगी। शाहने एक इंट्रव्यू में ये भी कहा कि सरकार की योजना जम्मू कश्मिर में तैनास सैनिकों को धीरे धीरे बैरक में भेजने और कानून व्यवस्था को अकेले जम्मू कश्मिर पुलिस पर छोड़ने की है। इसके साथ ही उन्होंने कहा पहले जम्मू कश्मीर पुलिस पर भरोसा नहीं किया जाता था लेकिन आज वे आभ्यान की अगवाई कर रहे हैं। बात अफसवाकी करें तो ये अशांत शेत्रों में सक्रिय सशास्त्रवलों के कर्मियों को लोग व्यवस्था कायम रखने के लिए जरूरत होने पर तलाशी लेने ग्रफदारी करने और गोली चलाने की व्यापक शक्तियां देता है। शाहा ने कहा कि सितम्मर से पहले जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव होंगे। उन्होंने कहा जम्मू कश्मीर में लोकतंतर को इस्थापित करना प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी का वादा है और इसे पूरा किया जाएगा। खालांकि ये लोकतंत्र केवल तीन परिवारों तक सीमित नहीं रहेगा और लोगों का लोकतंत्र होगा। शाह ने पाकिस्तान के कबजे वाले कश्मीर यानी P.O.K को लेकर कहा कि बीजेपी और संसत का मानना है कि P.O.K भारत का अभिन अंग है। इसके साथी शाह ने जम्मू कश्मीर के युवाओं से पाकिस्तान की साजिशों से दूर रहने का अनुरोध भी किया। उन्होंने कहा आज पाकिस्तान भूक और गरीबी की मार से तरस्त है और वहां के लोग भी कश्मीर को स्वर्क के रूप में देखते हैं। मैं सभी को बताना चाहता हूँ कि अगर कोई कश्मीर को बचा सकता है तो वो प्रधान मंत्री मोदी हैं।